नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का Guru Ghantal में। दोस्तों, today we are going to discuss article 16 of Indian constitution. आज हम भारत के संविधान का article 16 रिव्यू करने जा रहे हैं। निकल पड़ते हैं आज के सफर पर और जानते हैं कि article 16 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या बयां करता है। Article 16 in the Constitution of India refers to equality of opportunity in the government job. जो सरकारी जॉब होते हैं, जो सरकारी नौकरियां होती हैं, जिसके लिए हिंदुस्तान में लोग पागल हो जाते हैं बिल्कुल भी, क्योंकि अगर सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तो अच्छी की भी नहीं मिलेगी। तो article 16 ये कहता है refers to equality of opportunity in government job. जितनी गवर्नमेंट जॉब होती हैं उनमें इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी होना चाहिए। इससे डील करता है article 16। इसके कई सारे सबसेक्शन हैं। सबसे पहला सबसेक्शन है article 16 सबसेक्शन 1। article 16 सबसेक्शन 1 कहता है equality of opportunity for all citizens in matter relating to employment or appointment to any offices under the state. State के अंडर में जो ऑफिसेस आते हैं उनमें एम्प्लॉयमेंट और अपॉइंटमेंट की इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी के साथ डील करता है article 16 सबसेक्शन 1। मतलब स्टेट के अंडर में जितने भी ऑफिसेस आते हैं वहां पर लोगों की अपॉइंटमेंट, वहां पर लोगों को नौकरी मिलना, इसके लिए किसी भी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए, सबके लिए अपॉर्चुनिटी इक्वल होनी चाहिए। article 16 सबसेक्शन 2 क्या कहता है? There cannot be any discrimination on ground only of religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence or any of them. कि ये जो मैंने बात की article 16 सबसेक्शन 1 में कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, article 16 सबसेक्शन 2 कहता है कि there can not be any discrimination, किसी भी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए लोगों को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने में स्टेट के द्वारा। किस किस बेसिस पर? फिर देखिए यहां पर एक कॉन्ट्राडिक्टरी वर्ड आता है ओनली। किस आधार पर? Religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence और एनी ऑफ देम। मतलब race, caste, sex, descent, place of birth, residence, इन छह मुद्दों पर सरकार या स्टेट आप कह सकते हैं, स्टेट लोगों को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती अपॉर्चुनिटी देने में। मगर अगर कोई सातवां टर्म आ गया तो, तो ये जो ओनली है ना दोस्तों, ये डिस्क्रिमिनेटरी है। तो article 16 सबसेक्शन 2 यही कहता है कि धर्म, sex, descent, race, caste, place of birth, इस आधार पर सरकार डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकती, स्टेट डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकती लोगों को अपॉर्चुनिटी देने में।
Article 16 सबसेक्शन 3 ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। देखिए article 16 सबसेक्शन 3 ये कहता है, आप लोगों ने डोमिसाइल का नाम सुना होगा। जब हम लोग अक्सर क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल स्टेट लेवल की जो जॉब होती है उसमें ये लिखा होता है, जब आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें लिखा होता है कि क्या आप उस स्टेट में रिसाइड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बहुत सारे लोगों ने जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन्होंने यूपीपीएससी का फॉर्म भरा है इस साल का, या हम लोग जब फॉर्म भरते हैं तो अक्सर हम लोगों से पूछा जाता है डोमिसाइल कि क्या आप उस स्टेट में रहते हैं जिस स्टेट में ये एग्जामिनेशन है या जिस स्टेट का ये एग्जाम है। वो article 16 सबसेक्शन 3 से डील करता है that nothing in this article shall prevent parliament from making any law prescribing in regard to a class or classes of employment or appointment to an office under the government or of or other authority within a state or union territory any requirement as to residence within that state or union territory prior to such employment or appointment. Article 16 subsection 3 ये कहता है कि हमारे देश की जो पार्लियामेंट है वो ऐसा कानून बना सकती है from making any law prescribing in regard to a class or classes of employment or appointment to an office under the government of or any local or other authority within a state or union territory. मतलब कि जैसे फॉर एग्जांपल किसी पर्टिकुलर स्टेट की जॉब निकली है तो उस पर्टिकुलर स्टेट की जॉब उस पर्टिकुलर स्टेट को लोगों को मिलेगी, ऐसा कानून पार्लियामेंट बना सकता है। article 16 सबसेक्शन 3 इस चीज़ को नहीं रोकता। अभी कुछ महीने पहले जो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया कि मध्य प्रदेश की जो जॉब होगी वो सिर्फ सरकारी जॉब वो सिर्फ एमपी के लोगों के लिए होगी, वो सिर्फ एमपी के लोगों के लिए होगी। अच्छा, क्या उन्होंने हवा में ये बात कह दी? ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर आप लोग देखते होंगे कई सारे स्टेट्स में लोगों को रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाता है वहाँ के डोमिसाइल को, जो वहाँ के रहने वाले होते हैं, तो सरकार या कह सकते हैं पार्लियामेंट ऐसा कानून बना सकती है कि इस स्टेट में या इस पर्टिकुलर जॉब के लिए या इस लोकल जॉब के लिए लोकल लोगों को ही रिक्रूट करो। इस चीज़ से article 16 नहीं रोक सकता। article 16 सबसेक्शन 4 क्या कहता है? That state can make any provision for the reservation of appointment or post in favour of any backward class of citizens who in the opinion of the state are not adequately represented in the services under the state. State चाहे, स्टेट चाहे तो किसी भी बैकवर्ड क्लास के लिए किसी अपॉइंटमेंट को या किसी पोस्ट को रिजर्व कर सकती है, उसे रिजर्वेशन प्रोवाइड कर सकती है कि इस पर्टिकुलर पोस्ट पर सिर्फ एस टी एस सी के बंदे की ही रिक्रूटमेंट होगी। और है हिंदुस्तान में ऐसी कई सारी नौकरियां होती हैं जिनमें ये कहा जाता है कि भाई इस पर्टिकुलर पोस्ट पर इस पर्टिकुलर कास्ट का बंदा ही बैठेगा। अगर, अगर, अगर स्टेट को ये लगता है, अगर स्टेट को ये लगता है कि वो पर्टिकुलर जो कास्ट है, जो बैकवर्ड है या क्लास जो बैकवर्ड है, उनकी उस नौकरी में एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेशन नहीं है, तो मतलब जितना होना चाहिए उतना नहीं है, तो स्टेट ऐसा कर सकता है। article 16 सबसेक्शन, अ, 4 ये कहता है, जो, जो रिजर्वेशन मिलता है ना, रिजर्वेशन, उसका आधार भी यही आर्टिकल है। article 16 सबसेक्शन 4 ए क्या कहता है? The state can make any provision for relation, for reservation in matter of promotion in the favour of scheduled caste and scheduled tribe if they are not adequately represented in the service under the state. अगर नौकरियों में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की, या कह सकते हैं बैकवर्ड कास्ट की एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेशन नहीं है, तो अंडर article 16 सबसेक्शन 4 ए जो स्टेट है वो मैटर ऑफ प्रमोशन में रिजर्वेशन दे सकती है, दे सकती है कि इन्हें प्रमोट करो। मैटर ऑफ प्रमोशन पे वो रिजर्वेशन प्रोवाइड कर सकती है अंडर article 16 सबसेक्शन 4 ए। तो अभी आप लोगों ने जब article 16 पढ़ा तो उसमें क्या पढ़ा, पढ़ा था? इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। लेकिन कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो रिजर्वेशन इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी से जस्ट अपोजिट है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने यही कहा कि यह कॉन्ट्राडिक्टरी है, इसको जल्द से जल्द सॉल्व करो, अदरवाइज बहुत दिक्कत होगी। article 16 सबसेक्शन 5 क्या कहता है कि nothing in this article shall affect the operation of any law which provide that the incumbent of an office in connection with the affairs of any religious or denominational institution on any member of the governing body thereof shall be a person professing a particular religion or belonging to a particular denomination. मान लीजिए कोई पर्टिकुलर संस्था है जो कि रिलीजियस है, या मान लीजिए कोई रिलीजियस स्कूल है, वहां पर, वहां पर स्टेट चाहे या वो पर्टिकुलर रिलीजियस स्कूल या संस्था चाहे तो उसी पर्टिकुलर रिलीजन के लोगों को अपने यहाँ नौकरियों पर रख सकती है। या मान लीजिए कोई पर्टिकुलर कह सकते हैं डिनोमिनेशनल इंस्टीट्यूशन है, तो वहां पर अगर वो चाहें तो अपने पर्टिकुलर डिनोमिनेशन के लोगों को ही नौकरियां दे सकते हैं, वहां पर इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी वर्क नहीं करेगी अगर देखा जाए तो। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई भी अगर आपका धार्मिक स्कूल है, अगर कोई भी धार्मिक स्कूल है किसी पर्टिकुलर धर्म का, वहाँ पे नौकरी पर अपने ही धर्म के लोगों को रखेंगे, ऐसा तो नहीं है कि किसी और धर्म के लोगों को रख देंगे। ये सोच भी है और ऐसा करना गलत भी नहीं है अकॉर्डिंग टू article 16 सबसेक्शन 5। ठीक है, तो देखिए एक से बढ़कर एक एक्सेप्शन निकल कर आ रहे हैं। article 16 सबसेक्शन 3 6 अभी आपका लागू हुआ है, जब इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड सेक्शन को सरकार ने, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का एक ऑप्शन आया है ना, तो जो इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड सेक्शन गए उन्हें गवर्नमेंट सर्विसेज में कोटा प्रोवाइड किया जाएगा। 10% का कोटा नियुक्त किया गया है और एक सौ तीसवां अमेंडमेंट, एक सौ तीनवां अमेंडमेंट किया गया, one zero three, one zero three, एक सौ तीनवां अमेंडमेंट कर कर अंडर article 16 सबसेक्शन 6, मतलब article 16 सबसेक्शन 6 नहीं था, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को कोटा प्रोवाइड करने के लिए article 16 सबसेक्शन 6 जोड़ा गया इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड सेक्शन को कोटा प्रोवाइड करने के लिए। तो आपने article 16 की शुरुआत में क्या पढ़ा? आपने article 16 की शुरुआत में पढ़ा इक्वालिटी फॉर अपॉर्चुनिटी, लेकिन उसके बाद आपने कई सारे exception back to back back to back पढ़ते चले गए। article 16 सबसेक्शन 1 सबसेक्शन 2 3 4 5 6। तो देखिए एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि कोई भी आर्टिकल एब्सोल्यूट नहीं है, एक्सेप्शन है, और ये एक्सेप्शन अक्सर कॉन्ट्राडिक्शन डेवलप करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में बात उठती है, फिर इसको और बढ़ाया जाता है, नया एक सेक्शन ऐड किया जाता है फिर। तो उम्मीद है article 16 आप लोगों के समझ में आया होगा। दबाकर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। नमस्कार।